नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों हम कवर करने वाले हैं CWC League-2 का वनडे मैच है जो कि दोस्तों पे खेला जाएगा नेपाल वर्सेस स्कॉटलैंड के बीच। डीप प्लान्स करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप इन्फो। दोनों टीमों के एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है हमारा, वो भी आपको इस वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके शुरुआत करना। यदि आपने अब तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाले मैचेस की वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहे। दोस्तों हमारा जो फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो यदि आपने अब तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो तुरंत ज्वाइन कर लें। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक वर्क ना करे तो आप जाकर टेलीग्राम पर सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। अपने टेलीग्राम पर जाइए और सर्च करिए at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिख जाएगा। इक्कीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर होंगे, वही हमारा रियल चैनल है और उसी चैनल को आप ज्वाइन करिएगा। दोस्तों हमारे नाम से कुछ फेक चैनल भी लोगों ने बना रखे हैं, तो प्लीज़ आप उनसे सावधान रहिएगा। और user name at the rate real F W P देख के इक्कीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर देख के हमारे रियल टेलीग्राम चैनल को ही आपने ज्वाइन करना है। दोस्तों बात करें मैच की तो मैच मॉर्निंग में सुबह आठ बज के पैंतालीस मिनट से स्टार्ट होगा और दोस्तों मैच होने वाला है Tribhuvan university cricket ground Nepal के अंदर मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों मैं की पिच की तो यहाँ का विकेट बैलेंस बिहेव करता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे बॉलर्स को एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलता है, शुरुआती ओवर्स में पेसर्स को मूवमेंट मिलता है, उसके बाद स्पिनर्स को भी यहाँ पे ठीक ठाक टर्न मिलता है। आप दो सौ तीस से दो सौ पचास के रेंज में स्कोरिंग देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मुकाबले यहाँ पे देखने को नहीं मिलते। पहले दोस्तों बात करते हैं नेपाल की, तो एक मैच इनका हुआ था, लास्ट मैच जो खेले थे नमीबिया से खेले थे, पहला मैच अपना जीत के आ रहे हैं। हालांकि काफ़ी क्लोज मुकाबला हुआ था, फिर भी नेपाल की टीम जीत गई थी। वहीं दोस्तों जो स्कॉटलैंड की टीम है इस मैच में मजबूत है, इन्होंने भी अपना आखिरी मैच नमीबिया से ही खेला था, लेकिन दोस्तों स्कॉटलैंड ने नमीबिया को दस विकेट से हराया था। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे स्कॉटलैंड की टीम थोड़ा सा ज़्यादा मजबूत है, तो आप इन्हीं के फेवर में टीम बनाएंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। हालांकि दोस्तों आप वन साइडेड टीम स्कॉटलैंड के फेवर में मत करिएगा, छः पाँच का कॉम्बिनेशन आप इनके फेवर में ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग के अंदर। ग्रैंड लीग में तो आप किसी को भी फेवरेट कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं पहले हम नेपाल से। इनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते देखेंगे कुशल भुर्तेल, उनके साथ ओपन करने आएंगे आसिफ से। यदि कुशल की बात करें जो कि दोस्तों राइट हैंड बैट्समैन है, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं लेकिन रेगुलर बॉलर नहीं है। अब दोस्तों लास्ट गेम में उन्होंने हंड्रेड किया था, एक सौ पंद्रह रन की इनिंग खेली थी। वहीं दोस्तों देखा जाए तो छब्बीस ओडीआई मैच उन्होंने अब तक नेपाल के लिए खेले हैं, पाँच सौ सत्तावन रन किए हैं बाईस के एवरेज से। तो ओडीआई के अंदर इनका उतना अच्छा एवरेज नहीं है, लेकिन एक चीज़ क्लियर कर दूँ, टी ट्वेंटी में इनका सैंतालीस का बैटिंग एवरेज है और ओडीआई में इनका बाईस का है। तो थोड़ा मतलब ओडीआई में उतना खेलना पसंद नहीं करते क्योंकि एक हिटर टाइप के बल्लेबाज हैं, मतलब तेज़ी से रन बनाने के लिए जाने जाते हैं और जब ओडीआई के अंदर आते हैं तो थोड़ा सा स्लो होते हैं, उसके चक्कर में उनका विकेट चला जाता है। तो ओवरऑल ठीक ठाक से भी करेंगे अपनी टीम में एज अ प्लेयर ट्राई कर सकते हो। लास्ट गेम में जरूर उन्होंने बहुत अच्छी इनिंग्स खेली एक सौ पंद्रह रन की, उससे इन्हें कॉन्फिडेंस भी मिलेगा। लेकिन बस एक चीज़ है कि इनका ओवरऑल ओडीआई कैरियर में नेपाल के लिए सिर्फ बाईस का बैटिंग एवरेज रहा है। तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, कुछ टीम में आप अपनी टीम में जीएल पे रख लें तो कुछ टीम में आप इनको छोड़ भी सकते हैं। इनके साथ ओपन करने आएंगे आसिफ शेख, जो कि right hand batsman wicket keeper बल्लेबाज हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से आप इनको भी ले सकते हो और सामने वाली टीम के कीपर को भी ले सकते हो। ये ओपन करते हैं। ओडीआई के अंदर अट्ठाईस का इनका बैटिंग एवरेज है, चौबीस ओडीआई मैच के अंदर छह सौ पचपन रन है। लास्ट मैच में उन्होंने जीरो करा हुआ था।
तो विकेट कीपिंग सेक्शन से आप ट्राई कर सकते हो। वन डाउन बैटिंग करते देखेंगे ज्ञानेंद्र मल्ला जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, अट्ठाईस का बैटिंग एवरेज है ओडीआई के अंदर, सत्ताईस ओडीआई में सात सौ चौंतीस रन है और दोस्तों पच्चीस रन उन्होंने लास्ट मैच में करे हुए थे। तो ये भी ठीक ठाक से पिक रहेंगे, आप रोटेशन में ट्राई कर सकते हो। रोहित पौडेल काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, right hand batsman, last game में बहत्तर रन का स्कोर किया। ओडीआई के अंदर तैंतीस ओडीआई मैच के अंदर नेपाल के लिए उन्होंने एक हज़ार सत्रह रन किए हैं, पैंतीस के बैटिंग एवरेज से। पैंतीस के एवरेज इनकी टीम में सबसे ज़्यादा इनका बैटिंग एवरेज है ओडीआई में, तो अपनी टीम में आप इनको भी प्रेफर कर सकते हो, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट में। बात करें दोस्तों कुशल मल्ले की इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट हैंड बॉलिंग करेंगे। लास्ट गेम में छह रन किया, सात ओवर डाल के एक विकेट निकाले, बहुत अच्छे बॉलर हैं। और ओवरऑल देखा जाए तो नौ ओडीआई मैच खेले थे नेपाल, मतलब खेले हैं नेपाल के लिए उन्होंने इक्यानवे रन किए हैं और आठ विकेट इनके नाम है। तो बैटिंग से भी बीस पच्चीस कभी भी कर सकते हैं और साथ में दोस्तों आपको बॉलिंग भी लगभग सात आठ आठ ओवर डालते हुए नजर आएंगे। तो ओवरऑल अच्छा पिक रहेगा, अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। दीपेंद्र सिंह अरे भी मिडल ऑर्डर खेलते हैं, ये भी right hand batsman off break bowling करेंगे। लास्ट गेम में आठ ओवर की बॉलिंग कराई थी, विकेट नहीं मिला था, सात रन बैटिंग से किए थे। यदि आप दोस्तों इनको देखेंगे ओवरऑल कैरियर ओडीआई के अंदर तो बत्तीस ओडीआई मैच नेपाल के लिए खेले हैं, पाँच सौ चार रन बनाए हैं, सोलह की अवसर से और उन्नीस विकेट इनके नाम है। तो अच्छे ऑलराउंडर है, आप इनसे सात से लेकर आठ ओवर की बॉलिंग देखेंगे, साथ में दोस्तों आपको मिडल ऑर्डर बैटिंग करते हुए देखेंगे। तो ओवरऑल अच्छी पिक है, ग्रैंड लीग में सीबीसी कर सकते हैं। सुदीप जुरो थोड़ा सा नीचे खेलते हैं, दो ही मैच अभी तक नेपाल के लिए खेले हैं, सैंतालीस रन किए हैं, लास्ट गेम में अट्ठाईस रन किए, तो आज हार्ड हिटिंग कर सकते हैं। और अभी जो नेपाल टी ट्वेंटी हुआ था वहाँ पर उन्होंने कुछ अच्छी अच्छी इनिंग्स खेली थी, उस वजह से उन्होंने नेपाल की टीम में खेलने का मौका मिला, क्योंकि ये लास्ट में आके अच्छी खासी हिटिंग कर लेते हैं। बात करें दोस्तों करण केसी की, जो कि अच्छे पेसर हैं, wicket taking bowler. Last game में उन्होंने दस ओवर डाल के पाँच विकेट निकाले और बीस रन बैटिंग से किए, तो बैटिंग से बैकअप देते हैं, प्लस लगभग दस ओवर कंफर्म करेंगे, दस ओवर में बॉलिंग करेंगे नेपाल के लिए। अपने ओडीआई करियर में उनतीस ओडीआई मैच खेले हैं, दो सौ चौबीस रन किए हैं और अड़तालीस विकेट इनके नाम है। तो अच्छे ऑलराउंडर हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन के भी एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए रहने वाले हैं। Sandeep Lamichhane leg break bowler, wicket taking bowler, कभी भी अच्छे खासे विकेट लेके जा सकते हैं। लास्ट गेम में दस ओवर डाल के तीन विकेट निकाला, ओवरऑल इकतीस ओडीआई मैच के अंदर बहत्तर विकेट इनके नाम है। तो विकेट टेकिंग बॉलर है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए हमेशा अच्छे ऑप्शन रहेंगे। सोमपाल कामी अपनी स्विंग बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं, शुरुआती ओवर्स में पावर प्ले के अंदर चार से पाँच ओवर डालेंगे, उसके बाद फिर बीच में कुछ ओवर डालते हैं, कभी कभी दस में एक आध दो ओवर मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए ठीक ठाक से पिक है। लास्ट गेम में नौ ओवर डाल के एक विकेट निकाला, ओवरऑल तैंतीस गेम में इक्यावन विकेट है। लेकिन यदि बॉलिंग फर्स्ट करें तभी ट्राई करिएगा, क्योंकि फर्स्ट बॉलिंग करेंगे तो पेसर्स को शुरुआती ओवर में मूवमेंट मिलेगा, तो वहाँ पर इनके विकेट लेने के चांसेस रहेंगे। और यदि आप जीएल में सोमपाल कामी को पिक कर रहे हैं तो सामने वाली टीम के जो ओपनर हैं काइल कोएट्ज़र, जॉर्ज मेसी, उनमें से किसी एक को छोड़िएगा या फिर उन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन मत करिएगा, क्योंकि यदि ये बॉलिंग पर पावर प्ले में ही चार से पाँच ओवर डालते हैं तो वहाँ पे यदि एक आध दो आउट होंगे तभी इनको विकेट मिलेगा। ललित राजवंशी की बात करें, लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स है, लास्ट गेम में छह ही ओवर डालते और बारह गेम में दस विकेट है, जीएल में ट्राई कर सकते हैं। तो लास्ट मैच में दोस्तों नेपाल का प्लेइंग इलेवन था, उनका बैटिंग ऑर्डर भी लगभग यही था और इस मैच में लगभग सेम प्लेइंग इलेवन और सेम बैटिंग ऑर्डर देखना चाहिए, क्योंकि लास्ट मैच ये इसी प्लेइंग इलेवन से जीते हुए हैं। अब बात करते हैं दोस्तों स्कॉटलैंड की, जो कि पहला मैच काफ़ी तगड़े तरीके से जीत के आ रहे हैं। लेकिन उससे पहले बता दूं इस मैच का जो फाइनल टीम मिलेगा, फाइनल अपडेट मिलेगा, वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसका लिंक मिल जाएगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा टेलीग्राम। इक्कीस हज़ार से ज़्यादा दोस्तों ऑलरेडी वहाँ पर ज्वाइन हो चुके हैं।
दोस्तों इस टीम की तरफ से आपको ओपनिंग करते देखेंगे काइल कॉटजर के साथ ओपन करने आएंगे जॉर्ज मुंशी। ये बात करें कॉटजर के जो राइट हैंड बैट्समैन है, लास्ट गेम में छियालीस not out किए थे, अच्छे बल्लेबाज हैं, क्योंकि दोस्तों ये दोनों ओपनर ही लास्ट तक खेल गए थे। डेढ़ सौ के आसपास का टारगेट था नमीबिया ने इनको दिया हुआ था और आसानी से इन दोनों ने चेस डाउन कर दिया, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। हालांकि सामने वाली टीम में देखा जाए तो नेपाल में ठीक ठाक सा बॉलिंग अटैक है उनका, तो अपनी टीम में स्मॉल लीग के अंदर दोनों को रखिएगा क्योंकि दोनों का बैटिंग एवरेज गजब का है। एक सत्तासी ओडीआई मैच के अंदर तीन हज़ार के ऊपर रन, उनतालीस का बैटिंग एवरेज है कॉटजर का। मुंशी की बात करेंगे तो अड़तालीस ओडीआई मैच में चौदह सौ साठ रन है, अड़तीस का बैटिंग एवरेज है, तो दोनों का बैटिंग एवरेज जबरदस्त ओडीआई के अंदर, दोनों आपकी टीम में मस्ट है पिक। सीबीसी भी आप ग्रैंड लीग बना सकते हो। यदि आप थोड़ा सा देखा जाए तो कॉटजर उतने भरोसेमंद नहीं है, लेकिन जॉर्ज मुंशी थोड़ा सा भरोसेमंद हो सकते हैं। हालांकि दोस्तों दोनों ही एक अटैकिंग नेचर के बल्लेबाज हैं, इसलिए दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन जीएल के अंदर ही ट्राई करें। स्मॉल लीग में रखना दोनों को, क्योंकि निकालना बहुत बड़ा रिस्क होगा। वन डाउन बैटिंग करते देखेंगे क्रिस्टोफर मैकब्राइड जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं पार्ट टाइम को, और लास्ट गेम में बॉलिंग नहीं करी हुई थी। आठ ओडीआई मैच खेले हैं उन्होंने स्कॉटलैंड के लिए, एक सौ पैंतालीस रन किए हैं, चौबीस की वजह से। जीएल ही ट्राई करें तो बढ़िया रहेगा, स्मॉल लीग रिस्क रहेंगे। रिची बेरिंगटन को ट्राई कर सकते हो बैटिंग फर्स्ट में, क्योंकि राइट हैंड बैट्समैन है, मीडियम पेस बॉलिंग करेंगे। लास्ट गेम में बॉलिंग नहीं करी थी, ज़्यादा बॉलिंग नहीं करते हैं, जरूरत पड़ी तो दो तीन ओवर डालते हैं, अदरवाइज आपको बैटिंग से ही बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। नंबर चार पे बैटिंग करेंगे। अब दोस्तों एक सौ दो ओडीआई मैच खेले हैं स्कॉटलैंड के लिए, पच्चीस सौ करीब रन है, तीस का एवरेज है और चौंतीस विकेट है, लेकिन बॉलिंग बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं करिएगा। बताओ बैटिंग ऑलराउंडर ही खेलते हैं टीम में। लास्ट गेम में दोनों ने मैकब्राइड और बेरिंगटन की दोनों में से किसी ने बॉलिंग नहीं करी थी। मैथ्यू क्रॉस की बात करें इस टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज बैटिंग फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो, ओडीआई के अंदर तेईस का बैटिंग एवरेज है। बात करें दोस्तों ब्रेंडन मैकमुलेन की, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, मीडियम में से बॉलिंग करेंगे, काफ़ी कम सिलेक्शन है, रिस्क लेना है तो आप ट्राई कर सकते हो। लास्ट गेम में सात ओवर डाले थे, इनको विकेट नहीं मिला, लेकिन यदि इनकी टीम पहले बैटिंग करे तो मस्ट have पे करेंगे, फिर उनको जरूर रखिएगा क्योंकि फर्स्ट बैटिंग में ये रन भी बनाएंगे। पाँच मैच खेले हैं स्कॉटलैंड के लिए, एक सौ उन्नीस रन की हैं, आठ विकेट निकाले हैं। भले ही लास्ट गेम में विकेट नहीं मिला, लेकिन कभी भी अच्छा खासा विकेट ले सकते हैं और बैटिंग से रन भी बना के देंगे यदि इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी। तो बैटिंग फर्स्ट में जरूर ट्राई करेगा, सेकंड बैटिंग करे तो आप छोड़ सकते हो, क्योंकि हो सकता है सेकंड इनिंग में फिर इतना नीचे बैटिंग ना आए। बात करें दोस्तों माइकल लिस्क की, राइट हैंड बैट्समैन है, वो ब्रेक बॉलिंग करेंगे। इनकी टीम भी पहले बैटिंग आती है तो आप कैप्टन कर सकते हो, क्योंकि हिटिंग के लिए टीम इनको प्रमोट भी करती है, बहुत अच्छे हिटर हैं, लंबे लंबे सौ छक्के मारते हैं, अच्छे मतलब पावर हिटर हैं। लास्ट गेम में इन्होंने एट पॉइंट टू ओवर डाल के चार विकेट निकाले, विकेट टेकिंग बॉलर भी हैं। ओवरऑल उनसठ ओडीआई में इनके नाम सैंतालीस विकेट है, रन भी नौ सौ पैंतीस है, तेईस के एवरेज भी है। तो ओवरऑल अच्छे ऑलराउंडर है, कैप्टन वाइस कैप्टन का अच्छे ऑप्शन है। क्रिस ग्रिप्स की बात करें दोस्तों, है तो leg break bowler, right hand batsman भी है, लेकिन उतना विकेट टेकिंग नहीं है और ज़्यादा ओवर भी नहीं मिलते। लास्ट गेम में सिर्फ चार ओवर डाले थे। ओवरऑल देखेंगे तो तेरह गेम में सिर्फ छः विकेट है, इसलिए रिस्की चॉइस रहेगी, आप छोड़ सकते हैं। मार्क what इस टीम के मेन स्पिनर है, लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स दोनों ही हैं, जैसे यहाँ से लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स ये हैं और राइट आर्म ओवर ब्रेक ये हैं। तो मार्क what ने भी लास्ट गेम में नौ ओवर डाल के तीन विकेट निकाले, तो यहाँ से ये भी इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल इक्यावन ओडीआई में उनहत्तर विकेट इनके नाम है। वहीं सुफियान सारे इस टीम के मेन पेसर, ओवरऑल देखेंगे तो उनहत्तर ओडीआई मैच के अंदर उन्होंने तिरानवे विकेट निकाले हैं, लास्ट गेम भी तीन विकेट ले गए, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे यहाँ पे सारिफ और वट. और ऐसे हमजा ताहिर को उतना बॉलिंग मिली नहीं थी लास्ट मैच में, तीन ही ओवर डाले थे, लेकिन ओवरऑल देखेंगे तीस गेम में चालीस विकेट है, तो जीएल में जरूर ट्राई कर लीजिएगा। तो लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन था स्कॉटलैंड का, और सेम इस मैच में भी रह सकता है, और बैटिंग ऑर्डर भी लगभग ही देखने को मिलेगा। अब दोस्तों इस मैच के लिए अभी के लिए हमने क्या टीम बनाई, चलिए टीम देख लेते हैं। लेकिन दोस्तों जो फाइनल अपडेट होगा मैच का, फाइनल टीम्स होगी, सब कुछ मैं आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर करूँगा। ऑलरेडी वहाँ पे इक्कीस हज़ार से ज़्यादा दोस्त ज्वाइन हो चुके हैं। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों बात करते हैं हम टीम्स की। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं आसिफ शेख के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से मैथ्यू क्रॉस भी ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे, आप ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पे कोई खेल खेलेगा नहीं। बात करें बैटिंग सेक्शन की तो ऐसे जॉर्ज मुसी मस्ट पिक रहेंगे, काइल कोटजर भी इंपॉर्टेंट है, रिची बेरिंगटन भी इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इनकी टीम पहले बैटिंग करे। यदि इनकी टीम पहले बॉलिंग करेंगी तो मैं इनकी जगह यहाँ से रोहित कुमार पेडोल को अपनी टीम में रख लूँगा। अभी के लिए तीन बल्लेबाज हैं, बाकी यहाँ से गिनेन मल्ला को जीएल में ट्राई कर सकते हो, सुदीप जुरा वगैरह कुछ खास पिक रहेंगे नहीं। बात करें दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की तो दीपेन सिंह मस्ट पिक रहेंगे, यहाँ से माइकल लिस्क भी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाले हैं, और यहाँ से कुशल मल्ला के साथ भी मैं जा रहा हूँ, जिनका मात्र चार परसेंट सिलेक्शन है, चार से पाँच परसेंट। अब दोस्तों कुशल मल्ला को लेने का एक रीज़न है, क्योंकि ये नंबर पाँच में बैटिंग करने आ रहे हैं, प्लस आपको नंबर सात से लेके सात से लेके आठ ओवर की बॉलिंग करते हुए देखेंगे तो और अच्छे चॉइस रहेंगे। लास्ट गेम भले ही सिर्फ छत्तीस पॉइंट दिए थे, लेकिन बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देते हैं, इसलिए ये भी मुझे इंपॉर्टेंट रहेंगे। बी मैकुलन को मैं अपनी टीम में जरूर रखूँगा, तब रखूँगा जब इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा मेरी टीम में लगभग लगभग कन्फर्म आएगा, लेकिन वो टॉस के अकॉर्डिंग में देखूंगा कौन पहले बैटिंग कर रहा है, कौन पहले बॉलिंग कर रहा है। कुशल भर्तल भी ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं, लास्ट गेम हंड्रेड किया था, आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन इनका बैटिंग एवरेज मुझे उतना कुछ खास लगा नहीं, सिर्फ बाईस का एवरेज लगा, इसलिए मैंने छोड़ा हुआ है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें दोस्तों, लमचाने मस्ट पिक है, सुफियान सारिफ भी इंपॉर्टेंट है, करण केसी भी इंपॉर्टेंट है। नीचे चलेंगे तो मार्क बट भी बहुत अच्छे स्पिनर है। राजवंशी को सिर्फ जीएल ट्राई करें, स्मॉल लीग रिस्की रहेंगे। बाकी यहाँ पे हमजा ताहिर को भी आप ग्रैंड लीग ट्राई कर सकते हो, सोमपाल कामी भी जीएल में ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। बात करें कैप्टन वाइस कैप्टन टीम की फाइनल प्रीव्यू की, तो दोस्तों कैप्टन है हमारे यहाँ से माइकल लिस्क, वाइस कैप्टन दोस्तों हमारे यहाँ से केसी करण। अब दोस्तों दोनों ऐसे प्लेयर हैं जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। माइकल लिस्क का भी सेम बैटिंग पोजीशन वही छठवां सातवां रहता है, करण केसी का भी वही छठवां सातवां रहता है, लेकिन दोस्तों दोनों अपने कोटे के दस ओवर लगभग कंफर्म डालते हैं, इसलिए दोनों मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन है। हालांकि दोस्तों टीम बना हुआ है स्कॉटलैंड की टीम पहले बैटिंग करेगी, क्योंकि दोस्तों हमारे पास इनके बल्लेबाज भी हैं और साथ में इस टीम की जब सेकंड बॉलिंग आएगी तो हमारे पास तीन बॉलर भी हैं। वहीं दोस्तों जो नेपाल की टीम है उनकी टीम से हमने चार बॉलर बॉलिंग फर्स्ट के हिसाब से ले रखे हैं, प्लस ये सब बैटिंग भी करके देते हैं। तो हिसाब से ओवरऑल टीम बैलेंस बना हुआ है, लेकिन ये टॉस पे काफ़ी कुछ हद तक डिपेंड करेगा ये टीम में चेंजेस होंगे कि नहीं होंगे। हालांकि दोस्तों यदि नेपाल की पहले बैटिंग आ जाती है तो टीम में काफ़ी कुछ चेंजेस हो सकते हैं, या फिर प्लेइंग इलेवन में जो हमने प्लेइंग इलेवन दी हुई है दोनों टीम की जो लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन थी उस हिसाब से टीम बनी हुई है, यदि प्लेइंग इलेवन में चेंजेस होंगे तो फिर टीम में भी अपडेट करना पड़ सकता है। तो जो मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर टॉस मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, तो यदि आपने ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से ज्वाइन कर लें। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आपने ज्वाइन कर लेना। इक्कीस हज़ार से ज़्यादा दोस्त ज्वाइन हो चुके हैं, एकदम फ्री है, तो आप भी जल्दी से आके जुड़ जाएँ। और वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो सब्सक्राइब करिए और बेल का आइकन प्रेस करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो वॉच करने के लिए आपको सबका दिल से धन्यवाद।